Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Sarojini Naidu की पोयम The Soul's Prayer के बारे में। ये एक 28 लाइन पोयम है जो सेवन क्वाट्रेन्स में बांटी गई है। हर क्वाट्रेन की राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी। इस पोएम की मेन थीम है लाइफ एंड डेथ। यहाँ पोएट की सोल यानी उसकी आत्मा डायरेक्टली गॉड से बात कर रही है, जहाँ वो रिक्वेस्ट कर रही है कि भगवान उसे ज़िंदगी और मौत के जो भी नियम हैं उसे बताएं, और साथ ही वो भगवान से कहती है कि वो ज़िंदगी के दोनों रूप, चाहे वो अच्छे हों या बुरे, उन्हें जीना चाहती है। अगर उसकी ज़िंदगी में ब्लेसिंग्स, गिफ्ट्स, ऐसी खुशियाँ हों तो उसके साथ ही उसे दर्द और उदासी भी मिलनी चाहिए। फ्रेंड्स, Sarojini Naidu एक बहुत ही फेमस इंडियन पोइटेस हैं। उनका जन्म 13 फरवरी 1879 में हुआ था और उनकी डेथ 2 मार्च 1949 में हुई थी। उन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थी और भारत की आज़ादी में उनका एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बिना टाइम वेस्ट किए पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। In childhood's pride I said to thee, यानी अपने बचपने में खुद पर गर्व करते हुए मैंने आपसे पूछा। फ्रेंड्स, दी का मतलब होता है यू, यानी तुम या आप। यहाँ इसका यूज़ गॉड के लिए किया गया है। O thou who madest me of thy breath, यानी आप जिन्होंने मुझे अपनी सांस से बनाया है, यानी मैं आपका ही एक छोटा हिस्सा हूँ क्योंकि मैं आपसे ही बनी हूँ। Speak master and reveal to me, यानी बोलिए मेरे मालिक और मुझे बताइए, मुझे समझाइए। Thine inmost laws of life and death, आपके सबसे गहरे नियम जो किसके बारे में हैं? लाइफ एंड डेथ के बारे में, ज़िंदगी और मौत के बारे में। यानी आपने जो नियम बनाए हैं ज़िंदगी और मौत के बारे में, वो आप मुझे बताइए। Give me to drink each joy and pain, यानी मुझे फील करने दीजिए, महसूस करने दीजिए उस खुशी को और उस दुख को जो आपने बनाया है, यानी हर खुशी और हर दुख को मुझे महसूस करने दीजिए। Which thine eternal hand can mete, जो आपके अनंत हाथों ने नाप कर बांटी है, यानी जो इस दुनिया में एक बराबर है क्योंकि आपने जॉय और पेन को अपने हाथों से नाप कर बांटा है।
For my insatiate soul can drain. Friends, insatiate यानी कभी सेटिस्फाई नहीं होने वाला, लालची या लोभी। तो मेरी आत्मा लोभी है, वो जो कुछ भी है सब बहा कर अपने पास ले लेगी। और वो क्या बहाएगी? Earth's utmost bitter utmost sweet. धरती पर जो चीज़ें सबसे बुरी हैं, तकलीफ़ देह हैं, और जो चीज़ें सबसे खूबसूरत हैं, प्यारी हैं। यानी मेरी आत्मा सभी दुख और खुशी को अपने अंदर बहा लेगी, क्योंकि वो बहुत लोभी है। Spare me no bliss no pang of strife, यानी मुझे किसी भी चीज़ से दूर मत कीजिएगा, चाहे वो खुशी हो, प्लेजर हो या दुख हो या कोई कड़ी मेहनत हो, मुझे सब कुछ चाहिए। Withhold no gift or grief I crave, और ना ही कोई तोहफ़ा या कोई तकलीफ़ मेरे पास आने से रोकिएगा, क्योंकि मैं उसे पाना चाहती हूँ। The intricate lore of love and life. Friends, lore का मतलब होता है बुद्धि या ज्ञान। तो पोइट कह रही है कि मुझे वो जटिल या कठिन ज्ञान भी चाहिए जो जीवन और प्यार है, मुझे इन्हें समझना है। And mystic knowledge of the grave, और साथ ही मुझे वो रहस्य भी जानना है, वो गुप्त ज्ञान भी पाना है जो लोगों को उनकी ग्रेव तक ले जाता है, यानी मौत का जो रहस्य है वो भी मुझे समझना है। Lord thou didst answer stern and low, यानी भगवान आपने मुझे जवाब दिया, मेरे बुलाने पर आपने मुझे जवाब दिया कठोर और धीमे आवाज़ में। और गॉड ने क्या कहा? Child I will hearken to thy prayer, यानी बच्ची मैं तुम्हारी प्रार्थना पर, तुम्हारे निवेदन पर ध्यान दूंगा। हर्कन का मतलब होता है ध्यान देना, अटेंशन देना। And thy unconquered soul shall know, और तुम्हारी आत्मा जो अनकंकर्ड है, यानी जिसे जीता नहीं गया है, जिसने सुख और दुख में से किसी एक को नहीं चुना है, तुम्हारी वो आत्मा जानेगी। All passionate rapture and despair, हर पावरफुल या तेज़ खुशी को और दुख को, यानी तुम्हारी आत्मा इन दोनों को ही समझेगी। Thou shalt drink deep of joy and fame, यानी तुम्हें सबसे गहरी खुशी और सबसे गहरे दर्द दोनों का ही स्वाद मिलेगा, तुम वो दोनों ही महसूस करोगी। And love shall burn thee like a fire, और प्यार तुम्हें जलाएगा, तुम्हें और मजबूत बनाएगा, बिल्कुल आग की तरह।
जिस तरह आग में तपकर मिट्टी के बर्तन और मजबूत हो जाते हैं, उसी तरह तुम भी प्यार की आग में जलकर और मजबूत हो जाओगी। And pain shall cleanse thee like a flame, और दर्द तुम्हारी आत्मा को साफ कर देगा, शुद्ध कर देगा, यानी दर्द सहने पर तुम्हारी आत्मा साफ हो जाएगी। To purge the dross from thy desire. Friends, dross का मतलब होता है गंदगी। तो यहाँ पोएट कह रही है कि तुम्हारी इच्छा से या तुम्हारी कामना से जो भी बुराई होगी या जो भी गंदगी होगी उन्हें हटा देगी, मिटा देगी ये आग, ये जो फ्लेम है, यानी तुम्हारी आत्मा बिल्कुल प्योर हो जाएगी। So shall thy chastened spirit yearn, और फिर तुम्हारी दंडित आत्मा जो अब स्वच्छ है, जिसमें अब कोई बुराई नहीं है, वो ढूंढेगी। To seek from its blind prayer release, क्या तो अपने इस प्रार्थना से, अपने इस निवेदन से वो मुक्ति चाहेगी। And spent and pardoned sue to learn, और जब उसकी सारी बुराई मिट चुकी होगी, उसकी सारी गलतियों की उसे माफ़ी मिल गई होगी, तब वो सीखने की विनती करेगी। और क्या सीखेगी वो? The simple secret of my peace, मेरी शांति या मेरी संतुष्टि के पीछे का जो आसान रहस्य है, यानी जब तुम्हारी आत्मा स्वच्छ हो जाएगी तो मैं तुम्हें अपनी संतुष्टि का रहस्य सिखाऊंगा। I bending from my seven fold height, यानी मैं अपनी ऊंचाई से झुककर देखूंगा। फ्रेंड्स, यहाँ सेवन फोल्ड भगवान की धरती से दूरी को बता रहा है, मगर मेटाफरिकली सेवन फोल्ड हमारे दिमाग के सेवन कॉन्शियस लेवल को भी दिखाती है। Will teach thee of my quickening grace, और मैं तुम्हें सिखाऊंगा मेरी जल्दी मिलने वाली दया के बारे में, यानी कैसे मैं लोगों को क्षमा कर देता हूँ उसके बारे में। Life is a prism of my light, यानी ज़िंदगी मेरी रोशनी बिखेर देती है, बांट देती है, जिस तरह से प्रिज्म वाइट लाइट को सेवन लाइट्स में बांट देता है। And death the shadow of my face, और मौत मेरे चेहरे की परछाई है, क्योंकि मरने के बाद तुम मेरे पास आओगे, तुम्हारी मुझसे मुलाकात होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। आई होप आप लोगों को ये पोएम समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.